वहीं सिरसा में घग्गर नदी के बाद अब रंगोई नाला भी उफान पर है। नाले में जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। सिरसा शहर के लिए बड़ा खतरा साबित हो सकता है। तो शहरी इलाके को बाढ़ से बचाने के लिए प्रशासन भी अलर्ट मोड पर है।
और एक जो रंगोली नाला है उसमें एक जगह जो है ब्रीच हुआ है। रत्ताखेड़ा माइनर दोनों जगह जो पानी है अभी खेतों में ही जो है जा रहा है और दोनों जगह हमारी टीमें लगी हुई है। और एक जो चैलेंज, नया चैलेंज हमारे पास आ रहा है वो जो है रंगोई नाले के अलोंग जो फतेहाबाद से पानी फैल के जो आ रहा है वो एक जो है दूसरा जो चैलेंज है जो हमारे सिरसा को मोस्ट प्रॉब्ली कल जो है ये जो स्पिल ओवर पानी है या फिर वो हमारे सिरसा ज़िले में कल एंटर हो जाएगा। ये जो स्पिल ओवर है ये मोस्ट प्रॉब्ली जो रंगोई नाले का जो चैनल का जो रूट है उसके अलॉन्ग ही जाएगा, बट एक संभावना ये भी है कि ये हमारे सिरसा सिटी के अंदर भी इसके आने की संभावना है। उसको लेकर हमने अधिकारियों के साथ आज सुबह बैठक करी है और हमारा ये प्रयास है कि हम लोग इसको चैनल के अलॉन्ग ही डाइवर्ट करके इसको जो रंगोई चैनल के अलॉन्ग ही इंश्योर करें फ्लो करते हुए आगे अपना खेतों के थ्रू निकल जाए, किसी भी चाहे गांव की आबादी या शहर की आबादी में वो ना आए।
सिरसा और आसपास के किसानों के लिए जीवनदायिनी माने जाने वाली घग्गर जो है विकराल रूप धारण किए हुए है। घग्गर का तांडव सिरसा के तमाम इलाके में जारी है। हम इस समय मौजूद हैं, यह पंजाब का इलाका है। पंजाब इस तरफ है और haryana इस तरफ है। पंजाब के बॉर्डर पर यह, haryana के बॉर्डर पर यह पुल बना हुआ है, जिसमें देख सकते हैं आप चारों तरफ जो है वो पानी ही पानी नजर आ रहा है। सबसे अहम बात यह है कि आज जो जिला प्रशासन की ओर से उपायुक्त पार्थ गुप्ता ने एक महत्वपूर्ण जानकारी दी है कि घग्गर के बाद अब रंगोई नाला भी सिरसा के लिए खतरा बन गया है। कभी भी सिरसा में पानी का प्रवेश हो सकता है। सिरसा जिला की बात करें तो करीब 14,000 एकड़ में जो फसल का खराबा बाढ़ की वजह से हुआ है और 49 गांव ऐसे हैं जो संवेदनशील हैं और प्रशासन की ओर से पहले ही एहतियातन उन तमाम गांवों में 22 जुलाई तक स्कूलों में अवकाश बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा अगर पानी की बात करें तो 52 से 53 हजार क्यूसिक पानी अभी भी घग्गर में बह रहा है। हालांकि राजस्थान की ओर करीब 22,000 क्यूसिक पानी छोड़ा भी गया है, लेकिन राहत मिलती हुई नजर नहीं आ रही है। लोग लगातार जो है वो पानी को देखने के लिए पहुंचते हैं। पीछे से पानी का उतराव भी बताया जा रहा है, उतरना बताया जा रहा है कि मात्रा कम हुई है, लेकिन जिस प्रकार के हालात हैं ऐसा लगता है कि जो रंगोई नाला है वो सिरसा के लिए निश्चित रूप से खतरा बनेगा, क्योंकि वहां से पानी शहर में प्रवेश कर सकता है। इस प्रकार की आशंका जो है वो उपायुक्त पार्थ गुप्ता ने भी जताई है। सिरसा के 49 जिन गांवों में स्थिति खराब हुई है वो 14,000 एकड़ में फसल का खराबा हुआ है। हालांकि जिला प्रशासन की मशीनरी और साथ साथ जो ग्रामीणों की मदद से एक काम सबसे बढ़िया यह हुआ है कि आबादी क्षेत्र में पानी नहीं घुसा है। हालांकि कुछ गांव ऐसे हैं जहां चारों तरफ उनके पानी से घिरे बैठे हैं और एक टापू सा नजर आ रहा है दूर तक, इस प्रकार की स्थिति है। और पंजाब की तरफ यह अभी देख सकते हैं आप, ये पंजाब का इलाका है, सरदूलगढ़ की तरफ सारा इलाका है। इस पुल के इस ओर यह सरदूलगढ़ का रकबा है और इसमें चाहों और पानी ही पानी नजर आ रहा है। और पुल के इस तरफ जो है वो haryana है। तो ऐसे में हालात अभी बेकाबू हैं। प्रशासन जरूर इस बात के लिए अपनी पीठ थपथपा रहा है कि लगातार जो दिन रात एक करके मेहनत की गई और सिरसा वासियों के सहयोग से, ग्रामीणों के सहयोग से कुछ हद तक जो है वो स्थिति पर काबू पाया गया, आबादी तक पानी नहीं पहुंचा। लेकिन अभी भी जो रंगोई नाले का ओवरफ्लो का खतरा है और उसका पानी सिरसा में प्रवेश कर सकता है, ऐसी बातें जो है जिला प्रशासन की ओर से कही गई है। देखने वाली बात है कि लोगों को इस बाढ़ के पानी से कब तक राहत मिलती है। हालांकि अभी जो खतरा जिस प्रकार का बताया गया है वो सिरसा शहर के लिए जरूर चिंता की बात है। कैमरा सहयोगी विकास के साथ अमित तिवारी, haryana news, sirsa.